Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number five. Observe the following pattern. One plus three equal to two square, one plus three plus five equal to three square, one plus three plus five plus seven equal to four square, and write the value of one plus three plus five plus seven plus nine plus up to n terms. मतलब यहाँ पर एक पैटर्न दे दिया है और इस पैटर्न को ऑब्जर्व करके इसी पैटर्न पर एक क्वेश्चन पूछ दिया है। ठीक है, चलिए हम पहले इस पैटर्न को ऑब्जर्व करते हैं और फिर सॉल्व करते हैं। देखिए वन प्लस थ्री ये क्या लिखा हुआ है एक्चुअली, ये पहला ऑड टर्म है और ये दूसरा ऑड टर्म है। Means first two odd terms को जब ऐड कर रहा है तो टू का स्क्वायर हो रहा है। बिल्कुल यहाँ पर दिख रहा है थ्री और वन क्या होगा, फोर होगा, फोर का स्क्वायर कर दिया यहाँ पे, सॉरी फोर को लिख दिया यहाँ पर टू का स्क्वायर। यहाँ पर देखिए one plus three plus five means first three odd numbers, यहाँ पे फर्स्ट थ्री क्या है, ये ऑड नंबर्स हैं। इनको यदि ऐड किया तो क्या मिलेगा, three one four, four five nine और नाइन को लिख दिया यहाँ पर थ्री स्क्वायर। ठीक है, और यहाँ पर जो कि फर्स्ट फोर ऑड नंबर्स को ऐड किया है, फर्स्ट यहाँ पर थ्री ऑड नंबर्स हैं, यहाँ पर फर्स्ट फोर ऑड नंबर्स हैं, वन थ्री फाइव एंड सेवन, और इनको ऐड करेंगे तो मिलेगा सिक्सटीन, और सिक्सटीन को लिख दिया यहाँ पर फोर का स्क्वायर। मतलब कि जितने नंबर ऑफ ऑड नंबर्स को ऐड करते हैं उतने नंबर का स्क्वायर हो जाता है। ठीक है, मीन्स यहाँ लिख सकते हैं कि from the given pattern, from the given pattern we observe that, we observe that the sum of, the sum of any number of, any number of, any number of first odd terms is equal to square of, square of that many, square of that many odd terms. Means जितना भी मतलब ऑड टर्म्स रहेंगे उसका स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, हमने यही ऊपर से देखा। इसका मतलब so sum of n odd terms, ये क्या लिखा हुआ है एक्चुअली, एक्चुअली ये लिखा हुआ है वन प्लस, यदि हम लिखें three plus five plus seven plus nine plus up to plus, यहाँ पर कर रहे हैं हम एन ऑड टर्म्स। ठीक है, एन टर्म्स, यदि हम एन टर्म्स तक ऐड कर रहे हैं, इसका मतलब ये क्या चीज़ है जो लिखा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर ये लिखा हुआ है sum of first N odd terms, n odd terms, sum of first n odd terms, ये जो आएगा sum of first n odd terms वो एन का स्क्वायर होगा। ऐसा कैसे मैंने हम लोगों ने देखा, हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे देखिए फर्स्ट टू टर्म्स हैं, फर्स्ट टू ऑड टर्म्स हैं, तो यहाँ पे वन एंड टू तो टू का स्क्वायर, वन टू एंड थ्री तो थ्री का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे काउंट करिए बस, देखिए वन टू थ्री फोर तो फोर का स्क्वायर, मतलब कि जितने नंबर यहाँ पे काउंट कर रहे हैं हम उतना ही यहाँ पे फोर का स्क्वायर हो रहा है। यहाँ पे sum of n odd terms यहाँ पे कितने हैं काउंट करिए, वन टू थ्री फोर फाइव, ऐसे करते करते एन टर्म्स तक हैं, तो मतलब कि एन ये टर्म्स होंगे पूरा कंप्लीट, है कि नहीं। तो एन टर्म्स होंगे तो इनको एन टर्म्स को ऐड करेंगे जब sum of n odd terms को, तो एन स्क्वायर आएगा, क्योंकि यहाँ पर जितने नंबर आ रहे हैं तो उसका स्क्वायर कर रहा है। तो this is n square is your answer, n square. Thank you so much for watching. Like कर दीजिएगा दोस्तों, शेयर करिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है। Thank you so much again, bye.